Welcome to new lesson. इस लेसन में मैं आपसे बात करूंगा अबाउट RSLA, ठीक है जी। सो, सबसे पहले RSLA है क्या? So RSLA is remarketing list in search ads, this is RSLA। अब देखो, आपने रीमार्केटिंग ads बनाना सीखा था, है ना। अब जो आपने रीमार्केटिंग ads बनाना सीखा था उसमें होता क्या था कि जो भी आपके वेबसाइट पे आया हम उसे रीमार्केटिंग करते थे यूट्यूब के ऊपर या डिस्प्ले के ऊपर, बाकी प्लेटफॉर्म्स पे हम उन्हें रीमार्केटिंग करते थे, ठीक है। अब जैसे आप नाम से समझ सकते हो, remarketing list in search ads का मतलब है आप रीमार्केटिंग कर रहे हो, कहां पे कर रहे हो? सर्च पे कर रहे हो, google search ads पे, ठीक है। कैसे काम करता है ध्यान से देखो। सपोज करो ये कोई यूजर है, ठीक है, और ये यूजर आपके वेबसाइट पे गया, इसने आपका प्रोडक्ट नहीं खरीदा, ठीक, आपका प्रोडक्ट नहीं खरीदा। अब क्या चाहते हो कि जैसे ही ये वापस जाए google पे और वहां जाके कुछ सर्च करे तो इसको आपकी एड दिख जाए, ठीक है। तो इसे हम सिंपल कहते हैं रीमार्केटिंग लिस्ट इन सर्च। अब again remarketing list in search ads run करने के लिए क्या चाहिए आपके पास? सबसे पहले आपके पास एक ऑडियंस होनी चाहिए, राइट। सबसे पहला काम आपको करना पड़ेगा, आपको ऑडियंस बनानी पड़ेगी और फिर आप रीमार्केटिंग ads रन कर सकते हो, ठीक। ऑडियंस बनाना आप ऑलरेडी सीख चुके हो पहले की वीडियोस में, तो इस लेसन में, इस वीडियो में हम सीधे रीमार्केटिंग एड बनाना सीखते हैं। कौन सा? सर्च एड, ठीक है, RSLA से। तो सिंपल है, आप देख सकते हो मैं अपने google अकाउंट के अंदर हूँ, अपने एडवर्ड अकाउंट के अंदर हूँ और मैं जाता हूँ campaign के अंदर और यहाँ से मैं करता हूँ प्लस और यहाँ पे मैं करता हूँ न्यू campaign और यहाँ इतने सारे ऑप्शन है मेरे पास। सो मैं करता हूँ create a campaign without a goal और यहाँ पे मैं करता हूँ सर्च और इसे मैं करता हूँ यहाँ पे कंटिन्यू। campaign का नाम मैं लिख देता हूँ RSLA और सर्च पार्टनर और डिस्प्ले पार्टनर यहाँ से हटा देता हूँ। शो मोर सेटिंग यहाँ पे कुछ करना नहीं है मेरे को। लोकेशन मैं इंडिया रखता हूँ, लैंग्वेज मैं ऑल ले लेता हूँ। अब यहाँ पे मुझे लेनी है ऑडियंस, ठीक है, किसे मैं रीमार्केटिंग करना चाहता हूँ।
तो यहाँ पे देख लो क्या मैंने कभी पहले कुछ ऑडियंस, यहाँ पे नहीं, ये कंबाइंड ऑडियंस है, और यहाँ पे मैंने कुछ ना कुछ ऑडियंस बनाई होगी, है ना। देखो एक ऑडियंस बनी हुई है ऑल विजिटर्स, ठीक है, ऑल विजिटर्स जितने लोग हैं, जो भी लोग हैं जिन्होंने मेरी वेबसाइट विजिट की है, तो वो मैंने ले लिया ऑल विजिटर्स। इसके अलावा आप और बनाना सीख चुके हो तो आप और ऑडियंसेस बना सकते हो, ठीक है। मैंने ले लिया ऑल विजिटर्स। अब जैसे मैं नीचे आया तो यहाँ पे दो ऑप्शन आ रहे हैं। पहला आ रहा है देखो टारगेटिंग, ठीक है, और दूसरा आ रहा है ऑब्जर्वेशन, ठीक है। अब यहाँ पे आप समझो कि टारगेटिंग और ऑब्जर्वेशन में फर्क क्या है। अभी आपको क्लियर है कि हम कर क्या रहे हैं, तो हम रीमार्केटिंग एड रन कर रहे हैं। हम रीमार्केटिंग एड कहाँ रन कर रहे हैं, तो रीमार्केटिंग एड हम रन कर रहे हैं आपका Search Ads पे, ठीक है। अब यहाँ ओके सॉरी, अब यहाँ पे दो ऑप्शन आ रहे हैं हमारे पास। पहला है टारगेटिंग और दूसरा है ऑब्जर्वेशन, ठीक है। अब अगर मैं टारगेटिंग लेता हूं, राइट, तो क्या होगा, तो सपोज करो यहां पे मैंने ऑडियंस सेलेक्ट की ऊपर एक, ठीक है, ऑडियंस मैंने क्या सेलेक्ट की, ऑडियंस मैंने सेलेक्ट की कि जितने भी मेरे वेबसाइट के विजिटर्स हैं। अब मैं आगे जाके क्या करूंगा, अब आगे जाके मैं सेलेक्ट करूंगा कीवर्ड, राइट। सबसे पहले मैंने क्या ली, ऑडियंस, जो जो लोग हैं जो मेरी वेबसाइट विजिट कर चुके हैं। देन मैं आगे जाके लूंगा कीवर्ड। अब अगर मैं लेता हूं यहां पे टारगेटिंग पहला ऑप्शन, तो उसका मतलब है मेरी एड किसी को कब दिखे, जब वो मेरा विजिटर है प्लस वो वो कीवर्ड सर्च कर रहा है जो मैंने सेट किया है, मतलब दोनों कंडीशन मैच होनी चाहिए तभी मेरी एड दिखेगी। ऑब्जर्वेशन में क्या होगा, वो मेरा विजिटर होना चाहिए प्लस मैं यहां पे कीवर्ड सर्च करूंगा, तो यहां पे मेरी एड उसे कब दिख सकती है, अगर वो मेरा विजिटर है तभी भी एड दिख सकती है, और अगर वो मेरा कीवर्ड सर्च कर रहा है तभी भी एड दिख सकती है। तो यहां पे है और, मतलब अगर मैं ऑब्जर्वेशन रखता हूं तो मेरी रीच है वो होगी ज्यादा, राइट। अगर मैं टारगेटिंग रखता हूं तो मेरी रीच होगी लिमिटेड। मेरी रीच कब होगी, जब यूजर दोनों कंडीशन फुलफिल करे, मतलब वो मेरा विजिटर भी होना चाहिए प्लस वो मेरा कीवर्ड भी सर्च करना चाहिए। तो अगर आप रन कर रहे हो just remarketing, remarketing list in search ad, अगर बस आप ये रन कर रहे हो तो आपको रखना है टारगेटिंग, राइट। <clears throat> अगर आप नॉर्मल एड और रीमार्केटिंग एड दोनों एक साथ रन करना चाहते हो, देन आप क्या रखोगे, आप रखोगे दूसरा ऑब्जर्वेशन, ठीक है, तब आप क्या रखोगे, ऑब्जर्वेशन। तो हम क्या रन कर रहे हैं, हम रन कर रहे हैं, हम रन कर रहे हैं जस्ट रीमार्केटिंग। तो मैं क्या रखूंगा, मैं रखूंगा टारगेटिंग। ठीक है जी, क्लियर है। अब आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पे आप अपना लिखोगे बजट, आप कितने पैसे लगाना चाहते हो, तो मैंने हजार रुपए ले लिया। देन आप यहाँ पे रखोगे बिडिंग, तो यहाँ पे मैं ऑटोमेटिकली कर देता हूँ और मैं कर देता हूँ मैनुअल सीपीसी। ओके, ये ऑडियंस यहाँ से चली गई फॉर सम रीजन, सो यहाँ से वापस ले लेते हैं और मैनुअल सीपीसी ले लेते हैं, ये हटा देते हैं। शो मोर सेटिंग्स, यहाँ पे कुछ नहीं करना और कंटिन्यू। और सी मेरा कीवर्ड है बॉडी बिल्डिंग और डिफॉल्ट बिड है चौंतीस रुपये और यहाँ पे मैंने ले लिया एग्जैक्ट मैच बॉडी बिल्डिंग। ठीक है, अब ये काम कैसे करेगा एक बार दोबारा समझ लो। ये एड किसी को तभी दिखेगी जब वो क्या सर्च करे, जब वो सर्च करे बॉडी बिल्डिंग प्लस वो ऑलरेडी मेरे ऑडियंस का पार्ट हो। जो मैंने ऑल यूजर्स वाली ऑडियंस ली थी ना, कि जो जो लोग ऑलरेडी मेरी वेबसाइट पे विजिट कर चुके हैं वो उस ऑडियंस का पार्ट होना चाहिए, प्लस वो सर्च क्या करे, बॉडी बिल्डिंग, तभी मेरी एड उस बंदे को दिखेगी। उसके बाद सिंपल सेव एंड कंटिन्यू, और नॉर्मल आप जैसे ऐड बनाते हो, जो भी यहाँ पे आप लिखते हो यूआरएल वगैरह, वो सारी चीजें आपको पता ही है, हम पहले डिस्कस कर चुके हैं, तो वो सारी चीजें आपको यहाँ पे लिखनी है और आपकी ऐड बन गई, राइट। तो अब हम कर क्या रहे हैं बेसिकली, अब हम रीमार्केटिंग एड रन कर रहे हैं, और वो रीमार्केटिंग कहाँ रन कर रहे हैं, तो वो हम रीमार्केटिंग रन कर रहे हैं इन google search. ठीक है जी, तो इसे ही हम कहते हैं remarketing list in search ads. आपने बनाना देखा, आपके पास दो ऑप्शन आएंगे जब आप ऑडियंस सेलेक्ट करोगे, पहला टारगेटिंग, दूसरा ऑब्जर्वेशन। जब आप टारगेटिंग सेलेक्ट करते हो इसका मतलब आपकी दोनों कंडीशन फुलफिल होनी चाहिए, मतलब वो जो बंदा है वो, अ, आपके ऑडियंस का भी पार्ट होना चाहिए, प्लस वो आपका कीवर्ड भी सर्च करना चाहिए। अगर आप लेते हो ऑब्जर्वेशन तो या तो वो आपकी ऑडियंस का पार्ट हो या कीवर्ड हो, दोनों कंडीशन में ऐड दिख सकती है। अगर वो आपकी ऑडियंस का पार्ट है तभी भी उसे ऐड दिख सकती है, और अगर वो कीवर्ड सर्च कर रहा है तभी भी उसे ऐड दिख सकती है। ठीक है, तो दैट इज ऑब्जर्वेशन। ठीक है जी, so that's it from this lesson. Thank you so much for watching this video.